दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल पे। मैं रोहित आप सभी के साथ। मुझे उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे। अगर आपने अभी तक हमारे Telegram चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो Telegram चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
जिंदगी में आ, आदमी जो भी बनता है ना, अपनी असफलताओं से बनता। जिंदगी वो हिसाब है ना जिसको पीछे जाके ठीक नहीं कर सकते, तो बेहतर है यहाँ से ठीक करो और पिछले को एक्सपीरियंस के तौर पे ले लो।
और देखिए, अब मैंने आप सभी के सामने इस जगह बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन किया है। बैंक निफ्टी का चार्ट अगर आप देखोगे काफ़ी ज़बरदस्त चार्ट आपको देखने को मिलेगा। और एक बात मैं आप सभी से और कहना चाहूँगा कि हमने जो कल आपको टारगेट दिया था इस जगह एक हज़ार पाँच सौ लाइकों का जो हमने टारगेट दिया था, उसमें जो हमको टारगेट देखने को मिले वो एक हज़ार चार सौ के टारगेट देखने को मिले। तो मुझे उम्मीद है कि आज आप वो एक हज़ार पाँच सौ लाइकों का टारगेट पूरा कर दोगे हमारे चैनल पर। और देखिए, मैंने आप सभी से इस जगह बोला था कि जी देखिए, जो आपके गैप हैं, इन गैपों के वजह से आपको बाज़ार में तेज़ी देखने को मिलेगी, क्योंकि बाज़ार एक तेज़ी के रुझान में कहीं ना कहीं काम करते हुए दिखाई दे रहा है। और जैसे ही देखिए बाज़ार ने इस वाले लेवल को पार किया, उसमें अगर आप देखोगे तो ज़बरदस्त आपको तेज़ी देखने को मिले, जो कि मैं आपको बता के गया था कि बाज़ार देखिए इस जगह पैंतीस हज़ार चार सौ से लेके अगर बाज़ार ऊपर का लेवल इस जगह देखिए पैंतीस हज़ार पाँच सौ का अगर पार कर देता है तो बाज़ार में एक बड़ी तेज़ी देखने को मिलेगी, जो कि बड़ी तेज़ी आपको यहाँ पे आपको देखने को मिल सकती है पैंतीस हज़ार सात सौ के लगभग। लेकिन अगर आप आज के दिन देखोगे तो आज के दिन देखिए बाज़ार ने जो हाई मारा है वो देखिए पैंतीस हज़ार आठ सौ के समथिंग का मारा है। यानी अगर मैं बात करूं तो हमारे देखिए पूरे टारगेट इस जगह हिट होते हुए दिखाई दिए। और उसी जगह अगर मैं बात करूं हमारे Telegram चैनल पे, तो Telegram चैनल पे भी मैंने आपको कॉल दिया था, उसमें भी काफ़ी अच्छा प्रॉफिट देखने को मिला। Telegram चैनल पे भी जो मैंने कॉल दिया था वो आपको मैंने सीई बाइंग करने के लिए दिया था, जो और उसमें अगर आप देखो ज़बरदस्त प्रॉफिट बनते हुए दिखाई दिया। तो Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया, ज्वाइन कर लीजिए। अब देखिए बात करते हैं कल के दिन की कि कल के दिन आपको बाज़ार में कैसा मूवमेंट आपको देखने को मिल सकता है। तो उसके लिए देखिए हम कुछ बातों के ऊपर ध्यान देंगे। देखिए जैसे कि देखिए बाज़ार में अगर आप ये देखोगे तो एक आपको जो रजिस्टेंस देखने को मिलता है, उसके पहले भी अगर आप देखोगे तो ये आपको एक रजिस्टेंस यहाँ पे भी देखने को मिल जाता है। यानी अगर मैं बात करूँ तो ये कहीं ना कहीं एक रजिस्टेंस का काम करते हुए दिखाई दे रहा है, जो कि मैं आपको दिखाना चाहूँगा इस जगह, जो कि आपको इस जगह देखिए रजिस्टेंस देखने को मिल जाता है, पैंतीस हज़ार आठ सौ का रजिस्टेंस देखने को मिल जाता है। अब जो बाज़ार में तेज़ी देखने को मिलेगी वो बाज़ार में देखिए तेज़ी अब आपको देखने को मिलेगी पैंतीस हज़ार आठ सौ के ऊपर। अगर बाज़ार इस जगह पैंतीस हज़ार आठ सौ के ऊपर निकलता है तो एक बाज़ार में एक बढ़िया तेज़ी देखने को मिलेगी।
उसके टारगेट अभी हम देखेंगे। और अब जो हमको नीचे की साइड का सपोर्ट है, जैसे कि हमारा पहले क्या रेजिस्टेंस था, पहले रेजिस्टेंस था ये वाला पैंतीस हज़ार पाँच सौ और पैंतीस हज़ार चार सौ का हमारा पहले रेजिस्टेंस था इस जगह। तो अब ये हमारा क्या बन चुका है मुझे कमेंट में बताइए। अब ये हमारा बन चुका है इस जगह सपोर्ट, क्योंकि देखिए जो सपोर्ट होता है वो हमारा पहले रेजिस्टेंस बन जाता है और जो रेजिस्टेंस होता है वो हमारा सपोर्ट बन जाता है। अब जैसे ही बाजार देखिए, मान लीजिए कभी भी देखिए इस जगह पैंतीस हज़ार आठ सौ के ऊपर निकलता है, ठीक है, पैंतीस हज़ार आठ सौ के ऊपर निकल जाता है, तो फिर ये हमारा क्या कहलाएगा, ये हमारा कहलाएगा सपोर्ट। ये हमारा क्या कहलाएगा, सपोर्ट कहलाएगा। जबकि ये अभी हमारा क्या है, ये हमें अभी हमारा रजिस्टेंस है, ठीक है। तो इस चीज़ को बिल्कुल ध्यान में रखिए। तो अभी हमको देखिए क्या क्या पता चल चुका है इस जगह। अभी हमको पता चल चुका है कि भैया हमारा इस जगह जो रजिस्टेंस है वो पैंतीस हज़ार आठ सौ का है और जो हमारा सपोर्ट है वो देखिए इस जगह पैंतीस हज़ार चार सौ का है, ठीक है। यानी अगर मैं बात करूँ तो बाज़ार कहीं ना कहीं आपको आप जो चार सौ पॉइंट के इस जगह एक, अगर मैं बात करूँ तो इस जगह कहीं ना कहीं एक आपके कॉलम में काम करते हुए दिखाई दे सकती है। हमको दो चीज़ें इस जगह पता चल चुकी हैं। अब जो पता हमको कैसे चली है भाई, हमने देखिए मार्केट को कंटिन्यू वॉच किया, हमने देखिए मार्केट को कंटिन्यू वॉच करते हुए देखा है। अब देखिए जहाँ पर जैसे कि अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो अभी देखिए हमने पंद्रह मिनट का चार्ट ओपन किया है, ठीक है। बिल्कुल अगर आप देखोगे पंद्रह मिनट का चार्ट देखने को मिलेगा। और मार्केट में लास्ट मोमेंट में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको मैं दिखाना चाहूँगा एक कैंडल, दो, तीन, चार और ये पाँच, पाँच कैंडल आपको देखिए लास्ट मोमेंट में देखने को मिले। यानी अगर मैं बात करूँ इस जगह तो यहाँ पे देखिए साठ मिनट या एक घंटे के आसपास देखिए बाजार इसी कॉलम के आसपास काम करता हुआ दिखाई दिया, इसी कॉलम के आसपास काम करता हुआ दिखाई दिया, इसको पार करने की कोशिश नहीं की। देखिए अगर बाजार को पार करना था तो इसको पार करके ऊपर निकल सकता था, लेकिन नहीं निकला। कहीं ना कहीं देखिए बाजार में एक आपका ये वाला जो जोन है, ये कंसुलेट का जोन आपको देखने को मिलेगा। क्योंकि बाजार में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए मैं आपको दिखाना चाहूँगा बारह, तेरह, सोलह, सत्रह, अठारह, बीस, तेईस, चौबीस और पच्चीस। आपको देखिए जब गिरावट आपको देखने को मिली थी इस वाले जोन पे, जो मैं आपको इस जगह दिखाना चाहूँगा, इस वाले जोन पे देखिए जब आपको गिरावट देखने को मिली थी उस टाइम भी मैंने आपसे बोला था कि बाजार में जो आपका ये वाला जो गैप है, ये वाला जो गैप है, ये गैप आपकी तेज़ी लेके आएगा। बताइए मुझे कमेंट में कि जब बात मैंने आपसे बोली थी कि नहीं बोली थी। जो गैप है, जो गैप आपकी तेज़ी लेके आएगा बाजार के अंदर, क्योंकि जो आपके पहले गैप थे जो मंदी लेके आए थे। देखिए जब भी बाजार आपका गैप के साथ ऊपर की साइड ओपन होता है, गैप के साथ ऊपर की साइड ओपन होता है तो वो गैप आपका मंदी लेके आता है, ठीक है। और जब भी आपका बाजार देखिए गैप के साथ नीचे ओपन होता है तो वो आपका तेज़ी लेके आता है, ठीक है। इस चीज़ को बिल्कुल समझ जाइए। अभी आपका देखिए कल क्या हुआ था, कल हमने बाज़ार में खुलते ही आपको सेलिंग कराई थी। मैंने आपसे क्या बोला था कि भाई बाज़ार बहुत मजबूत है, जबकि सेलिंग कराई थी उसके बाद भी मैं बोल रहा था कि भाई बाज़ार बहुत मजबूत है। क्यों बोल रहा था? क्योंकि जो एफ आई एस है, मैंने आपको क्या समझाया था, एफ आई एस है उनका कितना कितना पुट था? सात हज़ार करोड़ के आसपास का पुट था। कितना पुट था? सात हज़ार करोड़ के आसपास का पुट था, जो इन्होंने देखिए कल के दिन कहीं ना कहीं इस जगह प्रॉफिट बुकिंग की थी। ऊपर से नीचे मार्केट को गिराया। कितना गिराया? इस जगह 600 पॉइंट के आसपास बाजार को ऊपर से नीचे गिराया, ठीक है। पुट में क्या किया? प्रॉफिट बुकिंग की। और अगर आप कल का डाटा देखोगे तो वहाँ पे आपको जो क्या देखने को मिलेगा, आठ हज़ार के देखिए उन्होंने क्या बाइंग किए थे, कॉल बाइंग किए थे। तो जब उन्होंने देखिए आठ हज़ार के कॉल बाइंग किए तो उसमें देखिए बाज़ार में तेज़ी तो आनी ही आनी है फिर, क्योंकि अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए बाज़ार में कि, किस लेवल से तेज़ी आई। अगर मैं बात करूँ हकीकत की तो यहाँ पे देखिए पैंतीस हज़ार दो सौ से आपको तेज़ी देखने को मिली, पैंतीस हज़ार दो सौ से। और पैंतीस हज़ार दो सौ से कितने लेवल पर आपको देखने को मिली, छः सौ लेवल पर। देखिए बाज़ार ने किस लेवल पे हाई मारा, इस जगह पैंतीस हज़ार आठ सौ के लेवल पे। यानी अगर मैं बात करूं बाजार जो कल के दिन आपका कल के दिन 600 पॉइंट नीचे की साइड गया था, उसी दिन देखिए बाजार आपका 600 पॉइंट ऊपर की साइड जाके बंद हुआ है। तो कहीं ना कहीं एक रेजिस्टेंट पे बंद हुआ है, जिसके कारण यहाँ पे कंफर्ट नहीं आता। क्या नहीं आता कि वही कंफर्ट नहीं आता। मैं आपको खुल के बोल दूं कि इस जगह बाइंग कर लीजिए या सेलिंग कर लीजिए। इसके लिए हमको देखिए लेवल देखना पड़ेंगे और उस लेवल को देखिए हम वन आवर्स के चार्ट पे जाके देखते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे Telegram चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए यहाँ पे मैंने आपको कॉल दिया था, 195 पे कॉल दिया था, काफ़ी ज़बरदस्त कॉल दिया था। और देखिए शुरुआत में ही मैंने आपको बोल दिया था कि बाज़ार में आपको तेज़ी देखने को मिल सकती है। उस जगह से अगर आप देखो चार्ट भी मैंने आपको पोस्ट किया था, काफ़ी ज़बरदस्त चार्ट है। और वहाँ से अगर आप देखोगे ज़बरदस्त प्रॉफिट आपको देखने को मिला। ये हमारे कुछ मेंबर्स हैं जिनका ज़बरदस्त प्रॉफिट आपको देखने को मिला, इसको भी आप वॉच कर सकते हो और देख सकते हो सीखने का कितना बड़ा नतीजा आपको देखने को मिलता है। अगर आप भी हमारे पेड ग्रुप में ज्वाइन होना चाहते हो, अगर आप भी हमारे साथ ऑनलाइन क्लास का बेनिफिट उठाना चाहते हो तो हमारे लिंक से अकाउंट ओपन कीजिए किसी भी एक में और हमारे पेड ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए। अब देखिए इस जगह बिल्कुल ध्यान से देखिए, क्योंकि अब जो मैंने चार्ट ओपन किया वो वन आवर्स का चार्ट है, ठीक है। किसका चार्ट है? वन आवर्स का चार्ट है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो देखिए मान लीजिए कि अगर बाजार आपको नीचे की साइड ओपन होते हुए दिखाई देता है, अगर मैं बात करूँ इस जगह 280 पॉइंट आपका बाजार नीचे की साइड ओपन हो जाता है। यानी अगर मैं बात करूँ इस जगह, मैं आपको लेवल दिखाना चाहूँगा इस जगह देखिए बाजार आपका इस जगह पैंतीस हज़ार पैंतीस हज़ार चार सौ के समथिंग अगर आपका बाजार ओपन हो जाता है तो इस जगह आप क्या कर सकते हो, सीई बाइंग कर सकते हो। पैंतीस हज़ार चार सौ के आसपास बाइंग होता, बाजार ओपन होता है तो सीई आप बाइंग करोगे। और इसमें जो आपको टारगेट देखने को मिलेंगे देखिए वो पैंतीस हज़ार पाँच सौ का पहला टारगेट देखने को मिलेगा और पैंतीस हज़ार पैंतीस हज़ार छः सौ का आपका दूसरा टारगेट देखने को मिलेगा। तीसरे टारगेट की अगर मैं बात करूँ तो पैंतीस हज़ार आठ सौ का आपका तीसरा टारगेट देखने को मिलेगा। यानी अगर मैं बात करूं तो इसमें 400 पॉइंटों के आपको टारगेट देखने को मिलेंगे, ठीक है। अगर बाजार आपका नीचे की साइड ओपन होता है तो कंडीशन बिल्कुल ध्यान दीजिए, ठीक है।
बाज़ार नीचे ओपन होना चाहिए। देखिए जब बाज़ार है, ये कैंडल है आपकी, यहाँ पे आपका ओपन 35,400 के आसपास ओपन होना चाहिए, लेकिन इसके नीचे क्लोजिंग नहीं देना चाहिए। इसके नीचे क्या नहीं देना चाहिए, क्लोजिंग नहीं देना चाहिए, क्योंकि अगर इसके नीचे फिर क्लोजिंग देगा तो फिर बाज़ार आपका बेरिश हो जाएगा, नीचे की साइड जाएगा। और इसके ऊपर ही अगर बाज़ार रहेगा तो यहाँ से एक बाउंस बैक देगा, जो कि ऐसे इस टाइप का होगा, ठीक है। वन आवर्स का चार्ट है जो मैंने आपको बता दिया। दूसरी कंडीशन आपकी जो हो सकती है कि वही बाज़ार में आपको तेज़ी भी देखने को मिल सकती है, और तेज़ी आपको किस लेवल पे देखने को मिलती है, इस जगह देखिए मैं बताऊं। एक तो मैंने पुट का आप इस जगह सीई बता दिया कॉल, ठीक है। अब मैं आपको पीई बताता हूँ इस जगह कि बाज़ार मान लीजिए 35,800 के समथिंग ओपन होता है, 35,800 के समथिंग, लेकिन इसके ऊपर नहीं होना चाहिए। जब एक आपकी कैंडल है, ये आपकी कैंडल है, ये आपका ओपन हुआ, लेकिन क्लोजिंग आपकी 35,800 के ऊपर नहीं जाना चाहिए, ठीक है। ओपनिंग पे जैसे कि बाज़ार आपका कितने बजे ओपन होता है, 9:15 पे ओपन होता है, 9:15 पे आपका बाज़ार 35,800 के ऊपर ओपन नहीं होना चाहिए। अगर इसके ऊपर ओपन होगा तो आप शॉर्ट नहीं कर सकते। अगर इसके ऊपर ओपन नहीं होता तो वहाँ पे फिर आप पीई बाइंग कर सकते हो, और फिर आपके जो टारगेट होंगे वो 35,700 से लेके आपके 35,600 के समथिंग के आपको टारगेट देखने को मिलेंगे। यानी अगर मैं बात करूँ 200 पॉइंटों के आपको टारगेट यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। देखिए फिर से बातों को समझिए, मैं आपसे क्या कहना चाह रहा हूँ। सीई हम कब बाइंग करेंगे, जब आपका बाजार 35,400 पे आएगा। हमारे टारगेट 35,500 से लेके 35,600 और 35,800 के टारगेट देखने को मिलेंगे 400 पॉइंट के, ठीक है। हम पीई कब, पीई कब बाइंग करेंगे, जब आपका बाजार देखिए इस जगह 35,800 के नीचे ओपन होगा, ठीक है। इसमें जो हमारे टारगेट होंगे पैंतीस हज़ार, पैंतीस हज़ार सात सौ से लेके 35,800 के, और 9:15 पे जो आपका बाजार ओपन होगा वो अगर 35,800 के नीचे ओपन होता है तभी हम इस जगह पीई बाइंग कर सकते हैं। अब इंटरडे के बारे में बात कर लेते हैं कि इंटरडे में हमको क्या करना है। अगर इंटरडे में देखिए बाजार इस जगह 35,000 को पार कर जाता है, अगर मैं बात करूँ 35,000 को पार कर जाता है और इस जगह रुकता है थोड़ी देर, तो यहाँ पे फिर एक आपको शार्प देखिए तेज़ी देखने को मिल सकती है, ठीक है। ओपनिंग की बात की अभी हमने, अब इंटरडे की बात करते हैं। इंटरडे में अगर आपका बाजार इस जगह देखिए मैं आपको दिखाना चाहूँगा, अगर आपका बाजार देखिए इंटरडे में 35,800 को अगर पार कर जाता है, 35,800 को पार कर जाता है, तो फिर आप उस जगह सीई बाइंग कर सकते हो। और फिर इसमें जो आपको बड़े टारगेट देखने को मिलेंगे वो 36,000 के आसपास के देखने को मिलेंगे। कितने के देखने को मिलेंगे? 36,000 के आसपास। लेकिन फिर 36,000 पे आपको पूरा प्रॉफिट बुकिंग करना है, इसके लेवल पे आपको पूरा प्रॉफिट बुकिंग करना है, आपको फिर प्रॉफिट छोड़ना नहीं है, क्योंकि फिर आपको यहाँ पे क्या 200 पॉइंट के ही टारगेट देखने को मिलेंगे। पहला टारगेट देखिए 35,900 और दूसरा टारगेट जो आपको देखने को मिलेगा वो इस जगह देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा 36,000 के। फिर 36,000 पे आपको पूरा प्रॉफिट बुकिंग कर लेना है, इस जगह फिर रुकना ही नहीं है आपको, क्योंकि ये फिर एक आपका बड़ा रेजिस्टेंस जोन है। अगर इस रेजिस्टेंस जोन को पार करेगा, इसको जब पार करेगा उसके बारे में फिर हम आगे बात करेंगे, क्योंकि अगर ये छत्तीस हज़ार को पार कर जाता है तो, तो फिर आपको 400 पॉइंट की और तेज़ी देखने को मिलेगी। वो हम कल के बाद देखेंगे, कल आपका बाज़ार कैसा क्लोजिंग देता है वो हम उसके बाद देखेंगे, लेकिन अभी हम बात नहीं करेंगे उसके बारे में। अभी हम किसके बारे में बात करेंगे, जो प्रेजेंट में हमको लेवल दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, प्रेजेंट में लेवल दिखाई दे रहे हैं उसके बारे में हमने बात की है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।